चेक। चलिए हाँ जी स्टूडेंट, देखते हैं अब हम income tax का। काफी सारे स्टूडेंट का क्वेरी ये है कि सर इन, income tax के अंदर जो हमारा सिलेबस है ट्वेंटी डेज बचे हैं अप्रॉक्स। मैं ऑनर्स की बात करूं, प्रोग्राम की बात करूं, ट्वेंटी डेज, लेकिन मैं मान के चलूंगा सर पंद्रह दिन में आपको कंप्लीट करना है। कैसे करना है, नहीं करना है, वो सारी जानकारी मैं आपको एक बार दे दूं। income tax में सर क्या क्या चैप्टर हैं जो कि मेजरली करना है, जो करने वाला चैप्टर है, मैं वह हालांकि लिख देता हूं सर। एक सर बेसिक कॉन्सेप्ट आ जाता है, बेसिक कॉन्सेप्ट। नंबर दो रेजिडेंशियल स्टेटस। देखिए अभी तो एग्जाम है, मैं एग्जाम के हिसाब से बात करने वाला हूं, ऐसा नहीं कि मैं सारा सिलेबस बात करूंगा, जो एग्जाम के अंदर आता है मैं उसी चैप्टर की बात करूंगा। नंबर थ्री आता है आपका सैलरी। नंबर फोर आ जाता है आपका कैप हाउस प्रॉपर्टी। नंबर फाइव आ जाता है आपका कैपिटल गेन। नंबर सिक्स आ जाता है आपका अदर सोर्स। नंबर सात आ जाता है आपका सेटअप कैरी फॉरवर्ड। नंबर आठ आ जाता है आपका क्लबिंग ऑफ इनकम। नंबर नौ आ जाता है सर डिडक्शन। नंबर दस आ जाता है सर एग्रीकल्चर इनकम। नंबर ग्यारह आ जाता है एग्जेम्प्टेड इनकम। नंबर बारह आ जाता है आपका पीजीबीपी। सर नंबर तेरह आ जाता है पार्टनरशिप फर्म। और नंबर चौदह आ जाता है आपका आईटीआर। सर ये पूरा का पूरा ना हमारा सिलेबस है। सर सिलेबस कम नहीं है, मैंने कम ही लिखा है, मैंने कम लिखा है जो एग्जाम के अंदर आपके आते हैं, सिर्फ मैं उसकी बात कर रहा हूं। कैसे स्ट्रेटेजी होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, वो मैं सारी बात करूंगा। सर बेसिक कॉन्सेप्ट आपका एक दिन लगना चाहिए, खत्म, कुछ नहीं है, मैं तो कहूंगा एक दिन से भी कम। रेजिडेंशियल को आप दो दिन दीजिए ज्यादा से ज्यादा। मैं हर बच्चों को सजेस्ट करूंगा सर बेसिक के बाद ना आप रेजिडेंशियल को ही स्टार्ट करें। क्यों ऐसा करें? लिंक वैसे हालांकि है नहीं कुछ, लेकिन रेजिडेंशियल और बेसिक करने से आपका बेस स्ट्रांग हो जाएगा एक तरीके से। तो आपने बेसिक के बाद क्या करना है सर? रेजिडेंशियल। रेजिडेंशियल के बाद आप ट्राई करें नंबर तीन पे एचपी, हाउस प्रॉपर्टी।
सैलरी थोड़ा सा लेंदी चैप्टर है, सैलरी में हम बाद में आएंगे, पहले हमें क्या कर लेना चाहिए, हाउस प्रॉपर्टी इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बहुत सिंपल चैप्टर है। एग्जाम में सर दस नंबर का सवाल इसमें से सीधा सीधा पूछा जाता है, सिर्फ एक ट्वेंटी फोर बी सेक्शन याद होना चाहिए, बाकी सारे सेक्शन कुछ भी नहीं मायने रखता इतना। सर जैसे ये खत्म करेंगे फिर आप नंबर चार पे खत्म करिए कैपिटल गेन, बहुत सिंपल सा चैप्टर है, दो लाइन में आंसर खत्म होता है, एग्जाम के अंदर ये भी दस नंबर का आता है। सर इसके बाद आप जैसे ही ये कंप्लीट करते हैं और कंप्लीट करने के बाद आप नंबर तीन पे डिडक्शन कर लीजिए। मैं डिडक्शन का चैप्टर नंबर तीन कह रहा हूं, एक दो तीन चार नंबर पांच पे सर मैं डिडक्शन का चैप्टर ना, हालांकि मैं थोड़ा सा इसको प्लान को अगर चेंज करूं तो इस बात को ध्यान दीजिएगा, मैं इसको हटा देता हूं यहां से, ठीक है। मैं कहूंगा सर इसको नंबर तीन पे ही कर लीजिए, इसको कर लीजिए नंबर तीन पे। सर डिडक्शन में एटीसी, एटीडी और एटीजी इनकी सीरीज आती है। मैं डिडक्शन का अंदर एटीसी से लेके एटी डबल यू तक के डिडक्शन है जिसकी मैं बात नहीं कर रहा, सिर्फ मैं बात कर रहा हूं एटीसी से लेके एटीजी जो कि इन क्वेश्चन के बीच में इनकॉर्पोरेट होके आपको परेशान करते हैं। तो इसलिए मैं कहूंगा डिडक्शन कर लीजिए, और मैंने यही डिडक्शन अभी फिलहाल करवाया हुआ है, वो आप कर लेंगे तो आपका इजीली। इसके बाद नंबर चार पे आप इसको स्टार्ट करिए, नंबर पांच को, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। इसके बाद नंबर छह पे आप इसको स्टार्ट करिए तो ज्यादा बेहतर रहेगा। सर एग्जाम में कौन सा वेटेज बता दीजिए एक बार, मैं वेटेज की बात करूं सर छह नंबर का ये क्वेश्चन आएगा सर, दस नंबर का ये क्वेश्चन आएगा सर, पंद्रह का ये क्वेश्चन आएगा सर, दस नंबर का ये क्वेश्चन आएगा सर, दस नंबर का ये क्वेश्चन आएगा। डिडक्शन सर छह से आठ नंबर का बीच का वेटेज रखता है, वैसे छह नंबर का आप मान के चलो। अदर सोर्स क्वेश्चन मार्क है, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, इन दोनों को मिला दे तो सिक्स मार्क्स का ये आएगा। सर हमारे पांच पॉइंट हो चुके हैं, पहले हमें ये करना है, फिर ये करना है, उसके बाद फिर हमें नंबर तीन पे डिडक्शन करना है, नंबर चार पांच छह, ये मैं पॉइंट की बात कर रहा था। अब सर इसके बाद क्या करना है, setup and carry forward करिए, और ये एक दिन में दोनों चैप्टर खत्म किया जा सकता है। हालांकि यूट्यूब पे अभी हमने ये वीडियो अपलोड नहीं किया है और ऑफलाइन क्लास के अंदर ये वीडियो आ, मतलब कि चैप्टर खत्म हो चुका है। ऑफलाइन में कितने चैप्टर मैंने करवा दिए सर, बेसिक कॉन्सेप्ट करा दिए हैं, आपका ये हो गया है, सैलरी हो गया है, हाउस प्रॉपर्टी हो गया है, कैपिटल गेन हो गया है, सेटअप हो गया है और क्लबिंग हो गया है और डिडक्शन हो गया है ऑफलाइन के अंदर। और ऑफलाइन के अंदर अब पीजीबीबी स्टार्ट होने जा रहा है, अभी फिलहाल ऑफलाइन में पीजीबीबी क्या होगा, स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं यही कहूंगा कि ऑफलाइन का तो चलिए, ऑफलाइन की क्लास कब होती है सर, रेगुलर क्लास ले रहा हूं अब मैं seven to nine, seven to nine regular class हो रही है लाइव, और जो बच्चे जॉब करते हैं रिकॉर्डेड भी उनको मिल जाती है। ये तो था ऑफलाइन की बात।
जो बच्चे यूट्यूब पे हैं, एग्जाम स्ट्रेटेजी बेस बनाएं तो पहले सर इन चैप्टर को जिनको मैंने बोला है, इन चैप्टर को बड़े ध्यान से कर लीजिए। इन चैप्टर को करने के बाद आप इजीली पास भी हो जाएंगे, अच्छे मार्क्स भी स्कोर हो जाएंगे। सर क्या इन चैप्टर को छोड़ना है क्या? नहीं, अदर सोर्स के लिए मैं अलग से प्लान लेके आऊंगा सर। पीजीबीपी के लिए तो मैं करवा रहा हूं, क्योंकि ये चैप्टर मैंने हालांकि करवाया ही नहीं, तो मैं इसके लिए कुछ कहूंगा भी नहीं अभी बच्चों को। तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि कंफ्यूज हो रहे थे कि करना क्या है, तो आपको यहां तक तो क्लियर होगा कि करना कैसे है, नहीं करना है हमारे सब्जेक्ट। यानी सिंपल सी बात मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं सर, बेसिक करिएगा, फिर रेजिडेंशियल करिएगा, फिर एचपी करिएगा, फिर बेसिक रेजिडेंशियल, फिर डिडक्शन, फिर आपका एचपी, फिर आप कैपिटल गेन और लास्ट में सैलरी आए। सैलरी को थोड़ा स्पीड में लेके चलिएगा, लेंदी चैप्टर है लेकिन समझ में सारा आएगा, बड़े आसानी से मैंने कोशिश करी है समझा दी है। सर बुक कौन सा लेना है? सर टेन ईयर लेना है आपको। जिन बच्चों ने अब बुक नहीं लिया तो मैं यही सजेस्ट करूंगा कि उनका बुक लेने का इतना फायदा नहीं है, बुक मैंने अपलोड कर दिया है। टेन ईयर ले लेंगे, शिवदास का टेन ईयर आएगा मार्केट में। सर शिवदास का टेन ईयर मार्केट में मिल जाएगा बिल्कुल, कहीं भी नियर बाय शॉप पे जाइए भाई, चाहे आप ऑनर्स के बच्चे हो चाहे प्रोग्राम को, आप बोलेंगे कि सर टेन ईयर दीजिए, शिवदास का मिल जाएगा। तो उसके अंदर सारे के सारे मैंने नोट्स ऑलरेडी डाल दिए हैं इंक्लूडिंग चार्ट। अब मैं जो ऑफलाइन वाले बच्चे हैं उनको तो चार्ट वगैरह सब चीज करवाया जा रहा है, तो उसमें डरने की कोई जरूरत नहीं है, वो तो परफेक्ट हो रहा है। जो यूट्यूब पे है, यूट्यूब पे थोड़ा सा लेट सिलेबस चल रहा है क्योंकि मैं डेली बेसिस पे दो वीडियो डल रही हैं और अभी हाउस प्रॉपर्टी चल रहा है, सैलरी के बाद कैपिटल गेन नहीं हुआ और ये भी चैप्टर नहीं हुआ, तो थोड़ा डिले चल रहा है। ऑनर्स वाले जो बच्चे, मैं यूट्यूब के ऊपर सिलेबस पूरा कंप्लीट कराने की पूरी कोशिश रहेगी हंड्रेड परसेंट। मैं डेली बेसिस पे तो क्लास ही डाल रहा हूं आपके लिए, पूरी कोशिश रहेगी कि कंप्लीट हो जाए और इतना तो जरूर मैं कंप्लीट करा दूंगा जितना आपके एग्जाम में आता है जिसमें से पेपर। फिर भी कुछ बच्चों का कहना है कि सर यूट्यूब पे बड़ी सारी प्रॉब्लम आ जाती है हमें, जैसे लाइक फॉर एग्जांपल एडवर्टीजमेंट आता है सर, ऐड चल जाती है या फिर हमें ढूंढने में परेशानी हो रही है। तो सिंपली अब मैंने करा क्या है, सिंपल सी बात है सर, एग्जाम के हिसाब से अभी पहले यही चैप्टर करने हैं आपने, एग्जाम तक मैं बोल रहा हूँ ये चैप्टर करने हैं। हमने एप्लीकेशन के ऊपर क्या करे हैं, जो इंपॉर्टेंट वीडियो है उनके ऊपर स्टार मार्क करना स्टार्ट कर दिया है सर, स्टार मार्क स्टार्ट कर दिया है एप्लीकेशन पे कि कौन से कॉन्सेप्ट वाले वीडियो है जिसको करने हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चन वाले वीडियो जिस पे नहीं जरूरत है करने की उसको जरूरत नहीं है। सर आपको जिस बच्चे को एप्लीकेशन पे ज्वाइन होना है वो ज्वाइन हो सकता है। एप्लीकेशन की फीस बहुत नॉमिनल सी है, नॉमिनल का कोई डेफिनेशन नहीं है सर। कुछ बच्चे को लिए सौ रुपए भी महंगी हो सकती है, कुछ बच्चे के लिए हजार रुपए भी सस्ता हो सकता है। कमेंट के अंदर मैं पिंग भी कर दूंगा और साथ के साथ नीचे कस्टमर केयर का नंबर दे रहा हूं, अगर जो बच्चा ज्वाइन होना सकता है ज्वाइन है। मैं हर बच्चों को ये नहीं कहूंगा कि सर आप आइए और ज्वाइन कर लीजिए। मेरा कहना है कि सर यूट्यूब के ऊपर पूरा कराऊंगा, जो यूट्यूब पे कंफर्टेबल है, फ्री कंटेंट है सर, मत ज्वाइन होइए आप, फ्री कंटेंट वहां से कर लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
मेरे लिए तो सिर्फ ये है कि आप पढ़ना चाहिए, आपका पेपर अच्छा जाना चाहिए। और income tax ऐसा सब्जेक्ट है जो कि पूरी लाइफ के अंदर यूज होने वाला सब्जेक्ट है। और जिन बच्चों को लगता है हमें एक सिस्टमेटिक, एक customer care, doubt query solve sir से कन्वर्सेशन होता रहे, वो एप्लीकेशन पे ज्वाइन हो सकता है। मैं आपको एक ये विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि जितने भी बच्चे यूट्यूब पे होंगे, आपका हजार रुपए बिलो प्राइस मैं वहां पे मेंशन करवा दूंगा कि सर यूट्यूब वालों को स्पेशल डिस्काउंट दे दिया जाए। और आप उनसे बात करिए कस्टमर केयर पे, डेली बेसिस पे कंपनी क्या करती है, ऑफर निकालते रहती है, जो ऑफर लग जाए आपका आप उससे अवेल कर सकते हैं। तो आप इनसे बात कर लीजिए। हालांकि 20 दिन बचा है, तो मेरी कोशिश रहेगी कि आपका कोर्स का मिनिमम टू मिनिमम प्राइस रखा जाए, 500-600 के आसपास का प्राइस हो जाए, ये मेरी कोशिश रहेगी। एक बार आप कस्टमर केयर पे बात करिए और स्टार्ट कर दीजिए जिनको करना है। एप्लीकेशन के अंदर जैसे कि आपने income tax में सैलरी, आप देखिए प्लेलिस्ट जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए, सैलरी पूरी 32 क्लासेस ली है सैलरी की मैंने, एक चैप्टर की 32 क्लासेस, एचपी की क्लासेस चल रही है, 14 क्लासेस हो गई है, कैपिटल गेन की इससे भी ज्यादा क्लासेस है। तो फिर थोड़ा सा लेट हो, हो रहे हैं बच्चे, बाद में ज्वाइन कर रहे हैं, कौन सी वीडियो देखे नहीं देखे पजल हो रहा है, उनके लिए शायद ये हेल्पफुल होने वाला है। आईटीआर भी मैं अगली, जैसे कल संडे है, कल तो इलेक्शन है, तो आईटीआर भी मैं बहुत जल्दी खत्म करा दूंगा, तो होपफुली आपको हेल्प मिलेगा। तो एग्जाम स्ट्रेटेजी क्या है, मैं अगेन इन शॉर्ट आपको बता दूं सर। एग्जाम में क्या करना है, कुछ चैप्टर मैं बताने वाला हूं सर। एक आप करिए बेसिक कंडीशन, एक करिए रेजिडेंशियल स्टेटस, फिर जितना मैंने डिडक्शन कराया है वो करना है। उसके बाद आपको करना है एचपी, कैपिटल गेन और सैलरी, ये चैप्टर कर लीजिए। पास तो 100% श्योर करता हूं कि आप हो जाएंगे। इसके अलावा अच्छे मार्क्स के लिए आपको पीजीबीपी भी करना पड़ेगा। अदर चैप्टर अभी चल रहे हैं, जैसे यूट्यूब पे अपलोड होगा या मेरे एप्लीकेशन पे। मैं ये तो नहीं कह सकता भैया कोर्स बाय कर लो, मेरे पास सारा अवेलेबल है, जितना हमने करा दिया है वही आपको कंटेंट अभी मिलेगा। मेरा टारगेट है कि 15 दिसंबर तक मैं सिलेबस खत्म करा दूंगा। अब क्लासेस रेगुलर चल रही है, 2 घंटे का आराम से खत्म हो जाएगा, कोई बच्चा चिंता ना करे। तो होपफुली आपको हेल्प मिला होगा। मिलते हैं इसी तरीके इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो के साथ। इंटरेस्टिंग क्या आपके काम आए वो उस तरीके से। अभी फाइनेंशियल मैनेजमेंट का भी पेपर हुआ था, काफी सारे बच्चे बहुत खुश थे। अगर मैं दिखाना चाहूँ तो बच्चों का अगर मैं रिव्यू मैं पढ़ रहा था, तो क्योंकि मैंने बच्चों से बोला कि भाई बताओ आप कैसा गया आपका एफएम का पेपर, जो बच्चे पढ़ रहे हैं आप देखते ही हो, वीडियो तो डलता ही है। तो चलिए दिखाते हैं आपको, आप सभी भी देख ही रहे होगे। यूट्यूब पे डाला था मैंने, Shiksha Dham के नाम से हमारा जो चैनल है उसके ऊपर है। चलिए देखिए, आप जाएंगे तो वीडियो सेक्शन में जाएंगे तो मैंने बच्चों से कुछ कमेंट या डाउट पूछा था, तो 2 दिन पहले ही पेपर था। वॉइस को मिनिमाइज करके बच्चों का काफ़ी अप्रिसिएशन सा था। Answer paper but sir very big thank, आप देख सकते हैं रिव्यू जाके पढ़ सकते हैं। सॉल्यूशन बोल रहे थे बच्चे, और हम्म, हम्म, शायद ये वीडियो था, क्योंकि मैं आउट ऑफ दिल्ली था और मैं आज आया हूँ, तो आप बच्चों को देख सकते हैं। तो बच्चों का यही कहना था sir the exam quite easy, don't expected question to be the easy, the exam don't feel, मतलब लेंदी नहीं हुआ, थैंक्स सभी बच्चों का जैसा एग्जाम गया कि सर आपकी एग्जाम है, तो सोन बच्चे बहुत हैप्पी थे। तो मैं ये चाहता हूँ जितनों का भी कमेंट आप देखेंगे, अभी दो दिन पहले डाला था, तो जितने का भी है, कुछ बच्चे income tax का भी देखो सर जल्दी से income tax का यूट्यूब पे ओवरव्यू डाल दीजिए। तो मेरी कोशिश यही रहेगी कि सर income tax का पेपर एफएम के पेपर से अच्छा जाएगा, ये मैं गारंटी लेता हूँ, और उसी के हिसाब से मैं प्रिपरेशन लेके चलूंगा। तो चलिए बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, आपको हेल्प मिले और आप स्टडी स्टार्ट कर दीजिए, टाइम वेस्ट मत करिए।